ओके, तो आज के इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ इस तरीके का इफेक्ट हम अपनी वीडियोस के ऊपर कैसे ऐड कर सकते हैं। इसे फ्लैश इफेक्ट बोला जाता है और इसे आप अपनी रील वीडियोस के ऊपर ऐड कर सकते हो ताकि आपके रील वीडियोस और भी ज़्यादा प्रोफेशनल लगने लगे। तो आज के इस video par main aapko तीन मेथड बताने वाला हूं जिसकी हेल्प से आप इस टाइप का इफेक्ट क्रिएट कर सकोगे वीएन एडिटर में। तो बिना टाइम वेस्ट के ट्यूटोरियल को स्टार्ट कर लेते हैं। सो फ्लैश इफेक्ट अपनी वीडियो के ऊपर हम अप्लाई करने वाले हैं वीएन में। तो सबसे पहले वीएन एडिटर को ओपन कर लेते हैं एंड उसके बाद हमें नया प्रोजेक्ट बनाना होगा। तो प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, प्रोजेक्ट हमारी बन जाएगी। Then उसके बाद हमें यहाँ पे वीडियो को सेलेक्ट करना होगा। सो इस वाली वीडियो को मैं एडिट करने वाला हूँ, सो इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप अपनी वीडियो को सेलेक्ट कर लेना एंड उसके बाद एरो वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे, हमारी वीडियो यहाँ ऐड हो जाएगी। प्ले करके मैं अगर आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हो बिल्कुल नॉर्मल सी वीडियो है, कहीं पे भी फ्लैश इफेक्ट एडेड नहीं है। तो मैं आपको तीन तरीके बताऊंगा जिससे कि आप फ्लैश इफेक्ट ऐड कर सकते हो। तो तरीका नंबर वन से स्टार्ट करते हैं, मीन्स मेथड वन से। तो सबसे पहले आपको अपनी वीडियो को डिसाइड कर लेना है कि कहाँ पे आप फ्लैश इफेक्ट ऐड करना चाहते हो। अगर आप वीडियो का स्टार्टिंग में ऐड करना चाहते हो तब तो आपको बिल्कुल सिंपल सा काम करना है, एफएक्स के ऊपर आना है एंड यहाँ से ब्लैक या फिर वाइट को सेलेक्ट करना है। दो फ्लैश इफेक्ट यहाँ आपको मिलेंगे, ब्लैक एंड वाइट, दोनों में से किसी एक को आप सेलेक्ट कर लेना। मैं यहाँ पे वाइट को सेलेक्ट कर लेता हूँ फिलहाल, या फिर ब्लैक को, ब्लैक सही लग रहा है तो मैं ब्लैक कर लेता हूँ। एंड उसके बाद इसका पीरियड को आपको थोड़ा सा इंक्रीज कर देना सो that कि फ्लैश इफेक्ट थोड़े स्लो हो जाए, क्योंकि बहुत ही फास्ट रहते हैं, ठीक है। Then उसके बाद इसका ड्यूरेशन आप उतना रख सकते हो जितना टाइम तक आप चाहते हो। तो मैं यहाँ पर स्टार्टिंग में रखना चाहता हूँ तो थोड़ा सा रखते हैं एंड डन करते हैं। Then play करके दिखाऊँ तो देख सकते हो फ्लैश इफेक्ट ऐड हो गया। तो इस तरीके से आप स्टार्टिंग में तो फ्लैश इफेक्ट ऐड कर सकते हो, बट अगर आपको कहीं पे मिडिल में ऐड करना है तो आप कैसे करोगे। तो अगर कहीं पे आपको मिडिल में फ्लैश इफेक्ट ऐड करना है तो आप सबसे पहले अपनी वीडियो को कर देना स्प्लिट, ठीक है। जहां आपको फ्लैश इफेक्ट ऐड करना है वहां कर देना आप स्प्लिट। Then अपनी वीडियो के ऊपर टैप करना, then FX के ऊपर आपको जाना है। यहाँ पे आप जाओगे फिर से आपको ये दोनों फ्लैश इफेक्ट मिल जाएंगे। इस बार हम वाइट को सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद स्टार्टिंग से हमें इसे रखना है तो स्टार्टिंग में रख देंगे। Then यहाँ से इसका हम पीरियड को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देंगे एंड उसके बाद डन करेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे बीच में भी फ्लैश इफेक्ट ऐड हो गया, ठीक है। तो मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया कि स्टार्टिंग में कैसे फ्लैश इफेक्ट ऐड करना है। Then उसके बाद कहीं पे अगर आपको मिडिल में ऐड करना है तो आप कैसे कर सकते हो। अब अगर आपको मल्टीपल प्लेसेस पे ऐड करना है तो कैसे किया जा सकता है वो भी मैंने आपको दिखाई दिया। एक तो स्टार्टिंग में एक जगह और एक बीच में, दो जगह तो हो गया ना ये मल्टीपल प्लेसेस पे, हाँ ठीक है। तो अगर करना हो तो कैसे करेंगे, बहुत सिंपल सा चीज़ है, आप स्प्लिट कर देना जहाँ भी आपको ऐड करना होगा। Then F x के ऊपर आपको जाना और यहाँ से वाइट या फिर ब्लैक को सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ये था हमारा मेथड नंबर वन जिससे कि हम यहाँ पे फ्लैश इफेक्ट को ऐड कर सकते हैं। अब मेथड नंबर टू के ऊपर हम आते हैं।
मेथड टू में आपको ट्रांजिशन यूज़ करना है। आप प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करना एंड यहाँ आप स्क्रॉल करोगे तो आपके सामने एक लाइट ट्रांजिशन मिलेगा, ठीक है। इसे आप सेलेक्ट कर सकते हो एंड इसे जस्ट आप डन करना। देन आप देख पाओगे आपकी वीडियो में यहाँ पे फ्लैश इफेक्ट ऐड हो जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप फ्लैश इफेक्ट यूज़ कर सकते हो जो कि देखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है। ओके, अगर यहाँ पे भी ट्रांजिशन है, यहाँ भी हम ऐड कर दें तो काफ़ी बढ़िया लगेगा। सो आप देख पाओगे ट्रांजिशन इफेक्ट में भी अगर ये फ्लैश को ऐड कर देते हैं तो बढ़िया लग रहा है, ठीक है। तो ये था हमारा मेथड नंबर टू। एक और इफेक्ट है जिसे यूज किया जा सकता है। सबसे पहले आप अपनी वीडियो के ऊपर क्लिक करना एंड एफेक्ट्स के ऊपर जाना, देन यहाँ पर स्क्रॉल करोगे तो आपके सामने एक जीटेल आएगा, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करना है और इसको जो है ना वीडियो का स्टार्टिंग में आपको रखना है, बट थोड़ा सा प्लेस छोड़ के, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ हम जगह छोड़ देते हैं एंड उसके बाद डन करते। तो इस तरीके से ऐड करना है और इसे और अच्छा क्रिएट करने के लिए अभी जो हम लाइट ट्रांजिशन यूज़ कर रहे थे उसी को यूज़ करेंगे। तो प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक कर लेते हैं एंड यहाँ से लाइट को सेलेक्ट करेंगे, बट ड्यूरेशन इस बार हमें थोड़ा कम करना पड़ेगा, कम करके डन कर देते हैं। देन उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो इस तरीके का फ्लैश इफेक्ट ऐड हो गया जो कि देखने में काफ़ी कमाल का लग रहा है, ठीक है। तो आप इसे भी यूज कर सकते हो। अब मेथड नंबर थर्ड ये है जिसमें में आपको एक वाइट इमेज की रिक्वायरमेंट होगी जहां आप फ्लैश इफेक्ट ऐड करना चाहते हो। मान लो मुझे यहाँ फ्लैश इफेक्ट ऐड करना है तो वहाँ आप आ जाना एंड पीआईपी के ऊपर क्लिक करना, वीडियो एंड फोटो के ऊपर क्लिक करना, देन फोटोज वाले सेक्शन के ऊपर जाके आपको जस्ट वाइट इमेज को ऐड करना होगा, ठीक है। आप यहाँ से वाइट इमेज को ऐड कर सकते हो, अगर नहीं है आपके पास वाइट इमेज तो आप एक जुगाड़ लगा सकते हो। आप यहाँ वीडियो के लास्ट में आओगे ना तो बड़ा सा जो प्लस वाला बटन मिल रहा है इसके ऊपर क्लिक करके मटेरियल के ऊपर चले जाना, यहाँ वाइट इमेज रहता है, ठीक है। तो आप यहाँ से वाइट इमेज को सेलेक्ट कर सकते हो, देन इमेज के ऊपर क्लिक करके लास्ट में आके फॉरवर्ड के ऊपर क्लिक कर देना, तो वाइट इमेज मिल गया। अब इसे को पकड़ते हैं, इधर लेके आते हैं और ये जो बेकार सा पार्ट है इसे डिलीट कर देते हैं, ठीक है। अब जहाँ आपको फ्लैश इफेक्ट ऐड करना होगा वहाँ पे जस्ट इस वाइट इमेज को लेके चले जाना है एंड पूरा वीडियो के ऊपर इस तरीके से अप्लाई कर देना है। देन उसके बाद आप इसे स्क्रॉल करके जस्ट इसका जो ब्लेंडिंग सेक्शन है ना, ब्लेंडिंग के ऊपर जाना और इसे जस्ट कर देना ओवरले, ठीक है। ओवरले को सेलेक्ट कर देते हैं एंड डन कर देंगे। देन उसके बाद इसे आपको कर देना है छोटे छोटे पार्ट में कट, ठीक है। तो कट करने के लिए यहाँ स्प्लिट का हम यूज़ करेंगे, छोटे छोटे पार्ट में इसे जस्ट स्प्लिट कर देंगे एंड इन सभी के बीच में थोड़ा थोड़ा सा आपको गैप भी रखना होगा, तभी जाके लगेगा कि हाँ ये फ्लैश इफेक्ट है। ओके, नाउ इसे मैं प्ले करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो फ्लैश इफेक्ट ऐड हो गया। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हो। ये तीन तरीके थे जिससे कि आप अपनी वीडियोस के ऊपर ब्लैक फ्लैश इफेक्ट हो या फिर वाइट फ्लैश इफेक्ट हो ऐड कर सकते हो। बहुत ही सिंपल है तीनों, और तीनों से आप देख सकते हो काफ़ी कमाल का हमें रिजल्ट देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से ऐड किया जा सकता है। वीडियो एडिट हो चुकी है हमारी। अब उसके बाद एक्सपोर्ट करने के लिए सिंपली से एक्सपोर्ट वाले बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, ऑटो और मैनुअल का ऑप्शन आता है, आप ऑटो में भी कर सकते हो, मैनुअल पे भी आके जस्ट थाउजेंड एटी को सेलेक्ट करके एफ पी एस को सिक्सटी और बिट रेट को यहाँ से पंद्रह से बीस कितना भी कर सकते हो या फिर थर्टी कर लेना ज़्यादा बढ़िया रहेगा। एंड उसके बाद आप इसे एक्सपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से अपने वीडियोस के ऊपर हम फ्लैश इफेक्ट ऐड कर सकते हैं। I hope आपको सारा फ्लैश इफेक्ट और ये वीडियो पसंद आई होगी। अब मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।